हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मिथुन राशि है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा कि ज़िंदगी बदल जाएगी। अब आपके लाइफ में कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ बड़े बदलाव होने वाले हैं। क्या बदलाव होने वाले हैं और क्यों होने वाले हैं, ये हम सब जानेंगे। क्योंकि आपके जीवन में यदि अभी तक आप चिंतित थे धन को लेके, यदि धन की समस्याएं थी बहुत ज़्यादा और आप बहुत ज़्यादा लोन ले लिए थे या कर्ज की स्थिति में फंस गए थे, एक ऐसा ग्रह है जो अब अपनी स्थिति में परिवर्तन करने जा रहा है और वो ग्रह हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा आधिपत्य रखता है। हमारे जीवन में जो चीज़ें हमें चाहिए उनका आधिपत्य उस ग्रह के पास सबसे ज़्यादा रहता है। वो ग्रह हमारे जीवन में, चाहे वो दाम्पत्य जीवन को आप ले लीजिए, जिनका विवाह नहीं हुआ उनका भी देखा जाए तो यदि विवाह करना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये ग्रह बहुत महत्वपूर्ण है। जो लोग संतान की इच्छा रखते हैं, संतान की प्लानिंग कर रहे हैं, उनके लिए इस ग्रह को समझना बेहद जरूरी है। या आप अपने कार्य क्षेत्र में, आप अपने जॉब में, अपने करियर में, अपने व्यापार में यदि उच्च स्थिति में पहुंचना चाहते हैं, श्रेष्ठ लाभ प्राप्त करना चाहते हैं, तो इस ग्रह के परिवर्तन को, इस ग्रह के प्रभाव को समझना जरूरी है। या आप चाहते हैं कि आप शिक्षा के क्षेत्र में आप विद्यार्थी हैं, चाहते हैं कि आप सफलता प्राप्त करें, अच्छे नंबर लाएं, तो इस ग्रह को समझना जरूरी है। या आप जीवन में जितने भी सुख कहा जाए तो चाहिए, ऊंचाई चाहिए, सक्सेस चाहिए, लाइफ में पैसा चाहिए, तो इस ग्रह को समझना होगा। वो कौन सा ग्रह है, आइए जान लेते हैं। वो ग्रह है देवगुरु बृहस्पति। देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा होता है और देवगुरु बृहस्पति हमारे जीवन में इतना ज़्यादा प्रभाव डालते हैं कि हमारे जीवन में जो कारक तत्व हैं, जो विशेष रूप से चाहे अब दाम, जैसे मैंने बताया दाम्पत्य जीवन, धन, सक्सेस, वो सब में देवगुरु बृहस्पति का हाथ बहुत बड़ा होता है। जिसकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति अच्छी स्थिति में होते हैं, मजबूत अवस्था में होते हैं, उसके जीवन में सभी समस्याएं कहा जाए तो लगभग लगभग वो कंट्रोल कर सकते हैं। खाली एक ग्रह देवगुरु बृहस्पति यदि मजबूत हो तो अन्य स्थितियों को काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब देवगुरु बृहस्पति अभी तक वक्री थे, अब मार्गी होने जा रहे हैं। ये 31 दिसंबर 2023 को मार्गी होंगे और फिर ये 1 मई तक इसी अवस्था में रहेंगे और 1 मई को अपना राशि परिवर्तन भी करने वाले हैं। तो फिर राशि परिवर्तन करके फिर ये मेष राशि से वृष राशि में चले जाएंगे। अभी वे मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। तो ये प्रभाव कैसे आपको देने वाले हैं, क्यों देने वाले हैं? क्योंकि ये वक्री से मार्गी होने वाले हैं। अभी तक ये आपके व्यय भाव का भी रिजल्ट दे रहे थे, इसलिए थोड़ी समस्याएं थी, खर्च अधिक हो रहे थे या कुछ लोग कोर्ट कचहरी के मामले में फंसे हुए थे।
पैसा आ तो रहा था पर रुक नहीं रहा था, ये समस्याएं थी। परंतु अब क्या होने वाला आइए समझते हैं। जैसे मैंने पहले कहा, यदि आपका करियर है, आप जॉब करते हैं, तो अब आपके जॉब में सैलरी बढ़ने की स्थिति बनेगी, आपके सैलरी में इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है, करियर में भी प्रमोशन की स्थिति देखने को मिल सकती है। साथ में देखा जाए तो आपके जीवन में यदि आप सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए कामों से बहुत ज़्यादा परेशान थे, काम रुके हुए थे, अब वो काम बनते हुए दिखाई देंगे। पिता के स्वास्थ्य में यदि समस्याएं थी या पिता के साथ मतभेद की स्थिति बनी हुई थी तो अब ये दूर होके और पिता का भी सहयोग मिलेगा। बॉस का बहुत ज़्यादा प्रेशर बना हुआ था, बॉस बहुत ज़्यादा प्रेशर काम के लिए बना रहे थे, बहुत ज़्यादा ऑफिस में तकलीफें थी, कोई कुछ कर रहा था, राजनीति आपके साथ देखा जाए तो हो रही थी, तो अब वहाँ भी आपको राहत देखने को मिलेगी। आपके एनर्जी में वृद्धि होने वाली है। अभी तक यदि आलस की स्थिति बनी हुई थी, अब आप पूरे जोश के साथ काम को करेंगे और सफलताएं प्राप्त करेंगे। जो लोग खेल कूद के क्षेत्र में हैं या Social Media में आप काम करते हैं, Social Media में आपका चैनल है या न्यूज़ चैनल या किसी भी तरह आप वर्क करते हैं, यहाँ से इनकम करते हैं, तो आपके इनकम में अब वृद्धि होने वाली है और Social Media में और खेल के कूद के क्षेत्र में भी सफलताएं मिलने वाली हैं। और प्रिय दर्शकों, यदि छोटे भाई के साथ या बड़े भाई के साथ खासकर वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी या सहयोग नहीं मिल रहा था, तो अब सहयोग मिलेगा और वाद विवाद की स्थिति दूर होने वाली है। इसके अलावा यदि आप संतान को लेकर प्लानिंग कर रहे थे और आपकी कुंडली में संतान को लेकर योग बने हुए थे और गोचर में भी आपने यदि सुना हो कि आपके लिए संतान के योग बने हुए हैं, फिर भी संतान की प्राप्ति नहीं हो रही थी, तो अब संतान की प्राप्ति होने के योग सफलतापूर्वक आपके लिए काम करेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, कहीं भी आप यदि इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, शेयर मार्केट हो या अन्य जगह यदि आप इन्वेस्टमेंट कहीं भी करते हैं तो अब आपको सफलता मिलने वाली है। परंतु वीडियो को जरूर देखिएगा, तभी कोई भी निर्णय लीजिएगा। तो प्रिय दर्शकों, यहाँ अब समझने वाली बात यह है कि आपके बैंक बैलेंस में भी वृद्धि हो रही है, संतान को लेके भी जो चिंताएं थी अब दूर होने वाली हैं। और यदि आप विद्यार्थी हैं तो अभी तक यदि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा था तो पढ़ाई में मन लगेगा और सफलताएं भी मिलने वाली हैं। प्रिय दर्शकों, एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है जो हर व्यक्ति के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण ही होता है, दाम्पत्य जीवन। तो यदि दाम्पत्य जीवन में अभी तक कलह का माहौल बना हुआ था या किसी भी वजह से दाम्पत्य जीवन में वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी, अनबन की स्थिति बनी हुई थी, तो अब ये दूर होगी और दाम्पत्य जीवन अब देखा जाए तो सुखद ही होने वाला है, क्योंकि अब देवगुरु बृहस्पति अब पूरी तरह से दाम्पत्य जीवन में दृष्टि डाल के और दाम्पत्य जीवन को बेहतर करेंगे। साथ में यदि आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो यहाँ भी आपको लाभ मिलेगा, या आप व्यापारी हैं तो व्यापारियों को भी अब धन लाभ मिलने वाला है, बिजनेस में ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो प्रिय दर्शकों, इतने सारे लाभ मिलने वाले हैं, परंतु सावधानियां क्या रखनी होगी ये भी समझते हैं, क्योंकि हमेशा सिक्के के दो पहलू होते हैं। तो यहाँ पर सावधानियां यही रखना है कि आपको जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। जल्दबाजी में बिना सोचे समझे यदि कोई भी निर्णय लेते हैं तो समस्या हो सकती है, और अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा। जल्दबाजी में किसी को कुछ कहना नहीं है। और प्रिय दर्शकों, अब हम बात कर लेते हैं उपाय की, परंतु लास्ट में एक हम महत्वपूर्ण बात करने वाले हैं, तो जरूर पूरे वीडियो देखिएगा। उपाय की बात करें तो भगवान नारायण की आराधना करनी चाहिए। भगवान नारायण के जो भी मंत्र आपसे बनते हों उनका जप करिए। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं, भगवान नारायण को तुलसी अर्चन कर सकते हैं और भगवान नारायण का मन ही मन स्मरण भी आप कर सकते हैं। या तो ओम नमो नारायणाय नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं, या तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं, या अन्य मंत्र जो भी आपसे बनते हों वो भी आप कर सकते हैं। और प्रिय दर्शकों, हल्दी का चंदन लगाएं। हल्दी ना उपलब्ध हो तो केसर या तो पीला चंदन लगा सकते हैं। इससे भी आपको देवगुरु बृहस्पति अच्छे रिजल्ट देने वाले होंगे। और एक महत्वपूर्ण बात जो हम करने वाले थे वो महत्वपूर्ण बात यह है कि अपनी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति को और मंगल की स्थिति को, क्योंकि इस समय मंगल की राशि में देवगुरु बृहस्पति गोचर कर रहे हैं, तो मंगल की स्थिति को और देवगुरु बृहस्पति की स्थिति को जरूर देखिए। यदि ये मजबूत अवस्था में है तो फिर ये रिजल्ट सब आपको मिलेंगे, परंतु ये पीड़ित हैं, किसी भी तरह कमजोर हैं, तो फिर ये रिजल्ट नहीं मिल सकते या तो बहुत कम मात्रा में मिल सकते हैं। तो जरूर अपनी जन्म कुंडली को चेक कर लें, या तो जो चीज़ें अब जैसे शेयर मार्केट में यदि आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या अन्य क्षेत्रों में जैसे आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो आप शेयर मार्केट में यदि इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बुध की स्थिति को भी देखना होगा, पंचम भाव को भी देखना होगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति में यदि समस्याएं हैं तो यहाँ पर आपको फिर शुक्र को देखना होगा और सप्तम भाव को भी देखना होगा। तो क्या काम आप करना चाहते, जो मैंने लाभ बताए वो लाभ में से क्या आप प्राप्त करना चाहते हैं, तो उससे संबंधित ग्रह को, उससे संबंधित भाव को भी देखना होगा। तो यदि आप जानना चाहते हैं तो खुद भी देख सकते हैं, या तो आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा के जान सकते हैं। कमेंट में हरि ओम जरूर लिखें, जिससे भगवान नारायण का स्मरण हो सके, क्योंकि बाद में समय मिले या ना मिले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।